Awakening journey and inner demons. नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है उर्वशी जोशी एंड ये है मेरा channel triple three Highpriestess. दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करूंगी inner demons के बारे में, अंदर के राक्षस, अंदर के असुरस के बारे में। आफ्टर अवेकनिंग हमारे सप्रेस इमोशंस, हमारे अंदर की दबी हुई फेमिनिन साइड सरफेस पर आती है और इसके साथ साथ हमारे अंदर के inner demons भी सरफेस पर आते हैं, या, यानी कि अंदर के राक्षस या अंदर के जो असुराज हैं वो भी बड़े स्ट्रांगली सरफेस पर आते हैं। क्या है वो अंदर के राक्षस या असुराज जो बड़े स्ट्रांगली सरफेस पर आते हैं? वो है एंगर, वो है ग्रीड, वो है over desire and attachments, negative thoughts, jealousy, नफरत, हेट्रेड, घमंड, प्राइड। ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो व्यक्ति के अंदर के inner demons हैं और ये भी सरफेस पर आते हैं आफ्टर अवेकनिंग। और इनको आपने हराना है, इनको आपने रिलीज़ करना है अपने अंदर से। अगर आप अपने अंदर से इन inner demons को, इन राक्षसों को, इन असुरास को अपने अंदर से निकाल पाए तो इस जर्नी में आप और असेंड हो पाओगे। आपके अंदर की जो कुंडलिनी शक्ति है वो और ऊपर उठेंगी और आप और ज्ञान को प्राप्त करोगे और परमात्मा के और करीब होने लगोगे, जिसकी वजह से आपके जीवन में एक पीस और बैलेंस आपको खुद ब खुद महसूस होगा। अच्छे कार्यों से आप जुड़ने लगोगे। जो भी लोग इस जर्नी में अपने inner demons को ना देख पाते हैं, ना रिलीज़ कर पाते हैं, उनका जीवन जो है एक नरक के समान होने लगता है। वो बैड कर्मास और क्रिएट करते चले जाते हैं, क्योंकि जो भी उनके अंदर से बाहर आ रहा होता है, लालच, अटैचमेंट, लस्ट, नफरत, एंगर, उसकी वजह से वो जो भी बिहेवियर कर रहे हैं उसकी वजह से बाहर लोगों के साथ उनका जो कर्मास है वो और ज़्यादा बिगड़ रहा है और ज़्यादा बैड कर्मास क्रिएट होते चले जा रहे हैं। इस वीडियो में जो आप ये चित्र देख रहे हैं, जिसमें कि देवी जो है असुर का नाश कर रही हैं, उसे ख़त्म कर रही हैं, उसका विनाश कर रही हैं, ये किस चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये किस चीज़ का प्रतीक है? ये अवेकनिंग जर्नी में इस चीज़ का प्रतीक है कि आपके अंदर की ही शक्ति जो है आपके अंदर के ही असुर को ख़त्म कर रही हैं, उसका नाश कर रही हैं, उसे समाप्त कर रही हैं। ठीक है, तो वो तभी संभव है जब अपने जागने के बाद, यानी कि आफ्टर अवेकनिंग, आप अपने अंदर की पॉजिटिविटी से जुड़े रहो, खुद से जुड़े रहो। तो जब आप अपने अंदर की पॉजिटिव एनर्जी से जुड़े रहोगे, खुद को ऑब्जर्व करोगे, तो आपके अंदर की जो राक्षस या असुराज जब सरफेस पर आएंगे तो आप इन्हें हरा भी पाओगे। ठीक है, आपके अंदर की पॉजिटिव एनर्जीज और आपका खुद से जुड़ा होना इन राक्षसों को जो आपके अंदर ही हैं और जिनकी वजह से आपको बेचैनी होती है, आप इनको हरा दोगे।
ठीक है? तो पॉजिटिविटी भी हमारे अंदर है और राक्षस भी हमारे अंदर है, यानी कि नेगेटिविटीज़ भी हमारे अंदर है। और आफ्टर अवेकनिंग ये जो मंथन हमारे अंदर चलता है, इस दौरान अच्छा और बुरा दोनों किनारे पर आता है। परंतु अगर आप अपने अंदर की अच्छाई से जुड़े रहोगे और खुद को देखते रहोगे, खुद को ऑब्जर्व करोगे, तो जब भी ये डीमन सरफेस पर आएँगे आप इन्हें हरा दोगे, आप इन्हें इनका नाश कर दोगे, आप इन्हें अपने अंदर से रिलीज़ कर दोगे। आपकी जो भी अपब्रिंगिंग रही, छोटे से जब आप बड़े हुए, जिस भी तरीके का आपका माहौल रहा, जिस तरीके की सराउंडिंग्स रही, उसकी वजह से ही ये डीमंस आपके अंदर आए। लेकिन इन्हें समाप्त भी आप कर सकते हो अपने अंदर की पॉजिटिव एनर्जी से जुड़ के। आपके अंदर की पॉजिटिव एनर्जी क्या है? बेसिकली आपका अनकंडीशनल नेचर, आपके अंदर की क्रिएटिविटी, आपके अंदर की कलाएँ, आपके अंदर का ज्ञान, ये आपके अंदर की पॉजिटिव एनर्जीज़ हैं। सही प्रैक्टिसेस में रह के आप खुद से जुड़े रहोगे और इन दो चीज़ों के बल पर आप अपने अंदर के इन राक्षसों को, इन inner demons को, इन असुरास को समाप्त कर पाओगे। ठीक है? सो इस वीडियो के अंत में जो है मैं फिर से एक बार आपको बता देती हूँ कि कौन-कौन से हैं वो inner demons जो अंदर ही हैं और जिन्हें आपने समाप्त करना है अपनी पॉजिटिविटी में रह के, अपनी पॉजिटिव एनर्जी से कनेक्ट रह के। वो है एंगर, गुस्सा, प्राइड, घमंड, हेट्रेड, नफरत, ignorance, jealousy, negative thoughts, over desires and over attachments, doubts and delusions, Maya and greed. ये कुछ आपके अंदर के जो हैं inner demons हैं, इन्हीं का आपने नाश करना है, इन्हीं को आपने समाप्त करना है अपने अंदर से। और इन्हें अगर आप समाप्त कर पाए तो आप शुद्ध होके जो है और ऊपर उठने लगोगे, यानी कि आपके अंदर की कुंडलिनी शक्ति और ऊपर उठेंगी, जिसकी वजह जिसकी वजह से जो है आप ज्ञान को और परमात्मा को प्राप्त करोगे। साथ ही बहुत से बुरे कर्मों से आप मुक्त हो जाओगे, जो भी हैवी कर्मास आप कैरी कर रहे थे वो भी रिलीज़ हो जाएँगे। सो, दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो inner demons को लेके। I hope आप लोगों को अच्छा लगा हो। Thank you so much, God bless you all, bye bye.